हेलो फ्रेंड्स, मैं कुक विथ मीना। आज मैं बनाने जा रही हूँ सरसों का साग, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है और पौष्टिक से भरा हुआ है। जब भी साग का नाम लो तो गांव का याद आ जाता है। तो इसे मैं एकदम गांव के तरीके से बना के तैयार करूँगी, वो भी एकदम नए तरीके से और टेस्टी सा साग, जो कि खाने में आपका चार गुना बढ़ा देगा। तो चलते हैं फ्रेंड्स, इस साग की रेसिपी को एकदम आसानी तरीके से झटपट से बना के तैयार करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दो तरह का सरसों साग ले लिया है, एक मोटी वाली बड़ी पत्ती वाली और एक पतले पत्ते वाले, जो कि पतले पत्ते वाले कड़वा होता है और ये थोड़ा कम कड़वा होता है। तो इन दोनों को मिक्स करके बनाएंगे और इसमें हम और भी साग डालेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दो तरह का साग ले लिया है। आप चाहे तो सिर्फ पतली वाली सरसों या फिर मोटी वाली राई से भी बना सकते हो। हमने यहाँ पे साग को अच्छी तरह से पहले साफ़ करके फिर इसे धो लिया है। तो ये जो डंठल देख रहे हो फ्रेंड्स, ये एकदम सॉफ्ट है, तो हमें इसका जो डंठल है उसे भी यूज करना है क्योंकि एकदम ये सॉफ्ट है। तो इसे हम इस तरीके से बना लेंगे और इसका जो ये साइड वाला है उसे हम निकाल देंगे। और फ्रेंड्स, ये जो मोटी वाली है इसे भी हमने, इसका जो मोटा वाला पार्ट था उसे हमने हटा दिया है और जो उसका डंठल था उसे भी हमने इस तरीके से तोड़ लिया है और जो सॉफ्ट साग है उसे हमने ले लिया है। तो फ्रेंड्स, साग को हमें एकदम बारीक काट लेना है। तो इसे पहले आप अच्छे तरह से पहले साफ़ कर ले और फिर इसे धो ले। अगर आप इसमें भथुआ डालते हैं तो भथुआ को आप दो तीन बार पानी से धो ले, उसमें बहुत सारा मिट्टी होता है। और इसे हम एकदम बारीक काट लेंगे। तरीके से हमने सारे साग को काट लिया है। अब हम इसे सरसों वाले साग में मिक्स कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे एक केजी सरसों साग ले लिया है। दो तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने पहले से ही सरसों को इस तरीके से काट लिया था। इसमें मैंने दोनों साग को मिक्स कर लिया है और हमने हाफ के जी पालक को ले लिया था, उसे भी बारीक काट लिया है। और हमने यहाँ पे 250 ग्राम भथुआ ले लिया था, 200 ग्राम हमने यहाँ पे मेथी ले लिया है। मेथी को आप कम ही डालें क्योंकि मेथी कड़वा होता है। अगर आप चाहे तो इसे पालक और सिर्फ सरसों से भी बना सकते हो या फिर सरसों या फिर बथुआ डाल सकते हो, क्योंकि सिर्फ सिंगल सरसों से नहीं बना सकते हो क्योंकि सरसों थोड़ा कड़वा होता है। तो उसे बैलेंस में लाने के लिए हम पालक या फिर बथुए का यूज कर सकते हैं। आप मेथी को स्किप भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस साग को हम जल्दी से बनाएंगे कुकर में। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे कुकर ले लिया है। सबसे पहले हम सरसों को इसमें डालेंगे। हम सारे साग को बारी बारी से पकाएंगे क्योंकि एक साथ सारा साग नहीं आ पाएगा। और फ्रेंड्स, इसी के साथ में हम मेथी को भी डाल देंगे।
और भथुए को भी डालेंगे। लास्ट में हम सिर्फ़ पालक को डालेंगे। अब हम इसे गैस में रख देंगे। और फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ा सा पानी डालें ताकि नीचे से चिपके नहीं, क्योंकि साग का खुद का पानी भी होता है, वो खुद रिलीज़ करेगा, फिर भी हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने साग को कुकर में रख दिया है। अब हम फ्लेम को ऑन करेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी हम साग को पूरा नहीं ढक के पकाएँगे। तो फ्रेंड्स, इसे हमने इस तरीके से ढक के पका लेना है और हमें गलाना है। हम सारे जब ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा उसके बाद हम पालक को इसमें डालेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हो साग कम हो गया है, साग का पानी रिलीज हो गया, तो ये साग कम हो गया है। अब हम इसमें पालक को ऐड करेंगे। तो पालक को हम सबसे लास्ट में डालेंगे और इसे हम इस तरीके से चलाएँगे। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे। और फ्रेंड्स, इसे हम ढक के इसी तरीके से ढक के पकाएँगे। इसे हम ढक्कन लगा के नहीं पकाएँगे। तो फ्रेंड्स, इसे हम इस तरीके से कर कर के पकाएँगे। इसे हम इसी तरह से ढक ढक के पकाएँगे। आप चाहे तो इस वक्त आप इसे डायरेक्ट सीटी भी लगा सकते हो। ढक्कन को हटा के इसे इस तरीके का अगर कोई लकड़ी का हो तो आप उसी से आप इसे इस तरीके से चला सकते हो। नहीं तो फिर जो दाल घोटनी होता है, दाल घोटने वाला, उससे आप इस तरीके से कर सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ पे ये साग आधा से अधिक पक चुका है। तो अब हम इस स्टेज पे मकई का आटा यूज करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे आधा कप जितना मकई का आटा ले लिया है। बहुत ज़्यादा भी नहीं लेना है, फिर नहीं तो मकई का टेस्ट का फिर आपका साग फिर मकई का टेस्ट का आएगा, इसलिए आप इसमें हिसाब से ही डालें। अगर आपके पास मकई का आटा ना हो तो आप उसमें बेसन भी डाल सकते हो, लेकिन बेसन को आप भून के लें। तो हमने यहाँ पे कटोरी में इस तरीके से आधा कप मकई का आटा ले लिया है। इसे हम घोल के डालेंगे। अगर हम इसे घोल के डालते हैं तो लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ता है। जो बिगनर्स हैं और इस तरीके से डाल के वो बना नहीं पाते हैं तो फिर आप इस तरीके से घोल के उसमें डाला करें तो बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ेगा। तो मकई का आटे को हम फ्रेंड्स इसमें इस तरीके से घोल लेंगे।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हो ये पतला सा घोल बनके तैयार हो गया है। तो अब हम चलते हैं कुकर की तरफ़, इसे हम कुकर में डालेंगे। तो इसका हम ढक्कन हटा लेते हैं और साग को एक बार हम फिर हम इस तरीके से मथनी से मथ के पकाएँगे। अगर आपके पास दाल वाला घोटनी ना हो तो आप इसी तरह से लकड़ी के बड़े साइज़ का चम्मच से आप इसे बनाएँ। तो यहाँ पे साग पक चुका है। हम इसमें जो घोल बना के रखे हैं उसे थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम डालेंगे और इसे हम मिक्स करते जाएँगे। और इसे हम जल्दी से इस तरीके से मिक्स कर देंगे। इसी तरह से फ्रेंड्स इसे हम घोट घोट के पका लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, ये साग कितनी अच्छी तरह से पक गई है। अब हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पे चार से पाँच हरी मिर्च को बारीक काट के ले लिया है। एक छोटा टुकड़ा अदरक को ग्रेट करके ले लिया है। अब हम इसे इसी में मिक्स कर देंगे और इसे इसी तरह से घोटते हुए पकाते जाएँगे। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, ये साग बनके तैयार हो गया है। एक से दो मिनट के लिए इसे हम और पका लेंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा नमक और ऐड करेंगे और इसे हम इसमें मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, ये साग बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, लास्ट में इसमें हम एक बटर का टुकड़ा ऐड करेंगे। तो इसमें बटर डालने से ये साग बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे हम इसमें मिला देंगे। अब हम फ्रेंड्स इसका एक तड़का तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसे तड़का लगाने के लिए हमने यहाँ पे गैस में पैन रख दिया है। अब हम इसमें एक से डेढ़ टेबल स्पून जितना घी डालेंगे। का साग घी में ही बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसे आप जब भी तड़का लगाएँ तो घी से ही लगाएँ, क्योंकि आप ये साग को बार बार बनाते नहीं हो और और इसे जब भी आप बनाएँ तो बहुत ज़्यादा बनाएँ ताकि आप इसे चार पाँच दिन खा सको। तो फ्रेंड्स यहाँ पे तेल गर्म हो गया है। इसमें हम तीन से चार लाल मिर्च ऐड करेंगे और हमने यहाँ पे और हमने यहाँ पे दो टेबलस्पून जितना लहसुन ले लिया है। लहसुन की क्वांटिटी आप ज़्यादा रखें और लहसुन को हम एकदम लाल होते तक पका लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे। इस साग में हींग डालना बहुत ज़रूरी होता है।
अब हम फ्रेंड्स इसमें थोड़ा सा कलर उठाने के लिए हल्दी पाउडर डालेंगे। कश्मीरी मिर्च डालेंगे। इसे डालना ऑप्शनल है, इससे कलर बहुत बढ़िया आता है। अब हम इस तड़के को जल्दी से साग में डालेंगे। तो फ्रेंड्स इसे हम मिक्स कर लेंगे। हम इसे जल्दी से कवर कर देंगे ताकि इसी में सारा इसका फ्लेवर रहे। तो फ्रेंड्स इसका हम ढक्कन हटा लेते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड्स कितना टेस्टी साग बनके तैयार हुआ है। तो यहाँ पे ये साग बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो ये सरसों का साग कितना टेस्टी बनके तैयार हुआ है। तो आप भी एक बार मेरे तरीके से इस सरसों की साग को ज़रूर बनाकर ट्राई करें और इसे आप फ्रिज में रख के एक सप्ताह तक खा सकते हैं। अब जब भी ये साग बनाए तो ज़्यादा क्वांटिटी में बनाए और चार पाँच दिन इसे फ्रिज में रख के खा सकते हो। तो तो फ्रेंड्स अगर मेरी साग की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। इसी तरह मैं आपके लिए नई नई रेसिपी लेके आते रहूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।